हेलो एवरीवन, welcome करती हूँ मैं आप सभी का अपने चैनल labboo's food पर। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मसाला egg bhurji की रेसिपी। बहुत मज़े की बनती है, बहुत डिलीशियस होती है और आसानी के साथ बनने वाली रेसिपी है। इसे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी कि ये आप किस तरह से बनाएं जिससे आपकी भुर्जी बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिया मैंने एक कढ़ाई, कढ़ाई में डालते हैं तेल। तो यहाँ पर मैं चार से पाँच टेबल स्पून जो है यहाँ पर तेल ऐड कर दूँगी। तेल डाल दिया है, तेल हमारा गर्म हो चुका है। तब उसमें डाल देते हैं आधा टीस्पून ज़ीरा और दो इलायची और इसे तड़कने देते हैं, इसका कलर चेंज हो जाने देते हैं। तो ये देखिए ज़ीरा और इलायची तड़क गए हैं। तो अब हम उसमें डाल देते हैं प्याज। तो यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज ले लिया है मैंने, दो मीडियम साइज़ की प्याज है। अब इसे हमें भून लेना है, लेकिन इसका कलर वगैरह चेंज नहीं करना है, सिर्फ ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए प्याज हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। बस हमें इसी तरह से इसे भूनना है, इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। तो अब हम उसमें डाल देते हैं वन टीस्पून अदरक और वन टीस्पून लहसुन। तो यहाँ पर मैंने ग्रेट करके ले लिया है, आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो अब हमें इसे भी भून लेना है ताकि इसका जो है कच्चापन ख़त्म हो जाए। लेकिन इसके साथ ही हम यहाँ पर डाल देते हैं हरी मिर्ची। तो यहाँ पर मैंने चार हरी मिर्ची लेकर इसे थोड़े से मोटाई में कट कर लिया है। तो अब इसे डालकर ही भी हमें इसे भून लेना है। तो यहाँ पर हमारे अदरक लहसुन जो है भून चुके हैं और अब हमें इसमें ऐड कर देना है टमाटर। तो यहाँ पर मैंने बारीकी के साथ कट करके दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले ली है। अब इसे भी हमें इसमें भूनना है, इसे थोड़ा सा हमें सॉफ्ट करने देना है। तो ये देखिए टमाटर हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा पानी। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जो हैं हमारे जले नहीं, क्योंकि अब हमें मसाले ऐड करना है। धनिया पाउडर डाल देते हैं इसमें वन एंड हाफ टी स्पून और ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, काली मिर्च पाउडर वन फोर टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, हल्दी पाउडर वन फोर टीस्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून, नमक स्वाद के अनुसार डाल देते हैं। और अब हमें मसालों को भून लेना है। तो सारे मसाले अच्छी तरीके से मिला लें और इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए भून लें। लेकिन यहीं पर इसी स्टेज पर हमें इसमें बटर ऐड कर देना है। तो यहाँ पर वन टेबल स्पून भरकर मैंने बटर ऐड कर दिया है। बटर से जो है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ मसालों के साथ ही बटर डाल दें ताकि बटर जो है इसमें मेल्ट होता रहे और हमारे मसाले भी अच्छी तरीके से भुन जाएँ। तो इसे चलाते हुए भून लें। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे तरीके से भून गए हैं और बटर भी मेल्ट हो चुका है और तेल जो है वो साइड साइड से नज़र आने लगा है। तो मसालों को अच्छी तरीके से भूनें। तो अब मसाले भून चुके हैं तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे अंडा। तो यहाँ पर मैंने चार अंडा ले लिया है और चारों को मैंने तोड़ लिया है। तो एक एक करके अंडे को यहाँ पर हमें डालते जाना है।
तो इस तरीके से, और इसे बिल्कुल भी हमें तोड़ना नहीं है, इसे हाथ नहीं लगाना है, बल्कि इसका फ्लेम जो है थोड़ा सा स्लो कर देंगे और इसे कवर कर देंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब आइए इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, आप इसे देख सकते हैं कि ये थोड़ा थोड़ा सा जो है हमारे अंडे पक चुके हैं। तो अब इसे हमें तोड़ लेना है, लेकिन बहुत तेज़ी से नहीं तोड़ना है ताकि इसके बड़े बड़े चंक्स होने चाहिए। तो बस इसे हल्के हाथों से इस तरीके से ही इसे मिला लेते हैं और अब इसे वापस से छोड़ देते हैं। तो मैंने इसे एक डेढ़ मिनट के लिए वापस से छोड़ा, तो अब इसे वापस से हमें इसी तरीके से चला लेना है। तो ये देखिए, बहुत ज़्यादा तेज़ी से चमचा ना चलाएँ ताकि बहुत बारीक हो जाएंगे अंडे और हमें अंडों को एकदम बारीक नहीं रखना है। तो बस इसे इस तरीके से हमें वापस से छोड़ देना है एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो ये देखिए, एक से डेढ़ मिनट वापस से हो चुके हैं और फ्लेम को मैंने स्लो ही रखा है। तो इसे वापस से मिला लेते हैं। तो इस तरह से क्या होंगे कि अंडे जो है वो अपने आप थोड़े से सख्त होते जाएंगे और ये टूटेंगे नहीं और तेल भी जो है इसमें बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करेगा, एकदम ड्राई ड्राई नहीं नज़र आएगा। तो इसी तरह से इसे हाथ रोक कर ही मैंने चलाया है, बस थोड़ी देर दो दो मिनट के लिए, एक एक मिनट के लिए इस तरह से छोड़कर। तो ये देखिए प्रॉपरली जो है हमारे अंडे जो हैं वो आ, आ, पक चुके हैं। तो अब इसे फ्लेम जो है इसका हाई कर देते हैं और इसे अच्छी तरीके से भून लेते हैं, क्योंकि अब अंडे के चंक्स जो हैं वो बारीक नहीं होंगे क्योंकि ये सख्त हो चुके हैं। तो अब इसे इस तरह से चलाते हुए इसे थोड़ी देर के भून लें ताकि अंडे की कोई भी स्मेल ना आए। तो यहाँ पर हमारी भुर्जी एकदम तैयार है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं धनिया के पत्ते। धनिया का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही धनिया को यूज़ किया है। और अब धनिया डालने के बाद इसे हमें मिला लेना है। इसे इसे बिल्कुल से पकाना नहीं है, बहुत टाइम तक इसे नहीं भूनना है। बस इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए इस तरह से चलाते हुए मिला लें ताकि धनिया का जो फ्लेवर है वो अंडों में आ जाए। तो यहाँ पर ये बनकर तैयार है। तो अब हम इसकी कर लेते हैं प्लेटिंग। तो ये देखिए मैंने इसे सर्व कर लिया है और इसके ऊपर थोड़े से धनिया से गार्निश कर लेते हैं। बहुत मज़े का बनता है। आप इसे रोटी के साथ, पाव के साथ इंजॉय कीजिए, बहुत मज़े का लगेगा। झटपट बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Thanks for watching.